अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, नूरानी खबरों में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, बीते साल फरवरी महीने में देश की राजधानी दिल्ली के उत्तर पूर्वी जिले में हुई भयानक सांप्रदायिक दंगों में तिरपन मासूम जिंदगी मौत के घाट उतार दी गई। मरने वाले लोगों का मजहब, लूटी गई दुकानें, आग के हवाले की गई घरें, यह साफ-साफ बताती है कि किस तरह से दिल्ली में एक धर्म विशेष को टारगेट बनाकर दंगों का रूप दिया गया। ऊपर से तेज तर्रार दिल्ली पुलिस की कार्रवाई ने रही सही आशंकाओं को भी खत्म कर दिया कि यकीनन दिल्ली दंगों की एक पूरी स्क्रिप्ट तैयार की गई थी, जिसमें दंगों की मार झेलने वाले लोगों को ही मुजरिम की तरह पेश किया गया। ऐसी कई निशानी देखने और सुनने को मिली जिस पर यह कहा जा सकता था कि दिल्ली पुलिस एक तरफा कार्यवाही कर रही है, कार्यवाही के नाम पर सिर्फ और सिर्फ ढोंग कर रही है। नाजरीन, इसकी ताज़ा मिसाल हाल ही में दिल्ली के karkardooma court में उस वक्त देखने को मिली जब shahrukh pathan ने दिल्ली पुलिस की दिल्ली दंगों की जांच की कार्यवाही को ढोंग बता दिया। नाजरीन, क्या है पूरी खबर जानने के लिए हमारी इस वीडियो से आखिर तक बने रहें। वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नाजरीन, दिल्ली दंगों पर लगातार कार्यवाही जारी है। दिल्ली पुलिस ने कार्यवाही के नाम पर अब तक ढेरों एफआईआर और ढेरों गिरफ्तारियां कर चुकी है। इन्हीं गिरफ्तारियों में एक गिरफ्तारी पोस्टर बॉय के नाम से वायरल हुए आरोपी shahrukh pathan की भी गिरफ्तारी शामिल है। आपको बता दें कि तिहाड़ जेल में बंद shahrukh pathan वही है जिन्हें दिल्ली दंगों के दौरान हाथों में पिस्टल थामे दिखाया जा रहा था। दिल्ली दंगों के दौरान हेड कांस्टेबल दीपक दहिया पर पिस्तौल तानने वाले shahrukh pathan ने karkardooma court में जमानत के लिए अर्जी दायर की है। अधिवक्ता खालिद अख्तर के जरिए दायर याचिका में shahrukh pathan ने दिल्ली पुलिस की पूरी जांच प्रक्रिया को ढोंग करार दिया है। shahrukh pathan ने दिल्ली पुलिस पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि पुलिस ने पीड़ित, गवाह, सबूत और आरोपी सब अपने आप गढ़े हैं।
आपको बता दें कि दिल्ली दंगों पर दिल्ली पुलिस की कार्यवाही पर लगातार सवाल उठाए जा रहे हैं। अभी हाल ही में 14 जुलाई को दिल्ली की karkardooma के सेशन कोर्ट ने दिल्ली दंगा मामले में दिल्ली पुलिस पर जुर्माना लगाया था। कोर्ट ने कहा था कि मामले में दिल्ली पुलिस ने ठीक से काम नहीं किया है। ऐसा लग रहा है कि पुलिस ही आरोपियों को बचाने की कोशिश कर रही है। दिल्ली पुलिस के काम करने के तौर तरीके से नाराज कोर्ट ने भजनपुरा इलाके के एसएचओ और सीनियर अधिकारियों पर पच्चीस हजार के जुर्माने लगाए थे। वहीं अब दिल्ली दंगों में आरोपी बनाए गए shahrukh pathan ने भी दिल्ली पुलिस की कार्यवाही को ढोंग करार दिया है। आपको बता दें कि shahrukh pathan जो फिलहाल तिहाड़ जेल में बंद है, उन पर हेड कांस्टेबल पर पिस्तौल तानने के अलावा रोहित शुक्ला की हत्या की कोशिश के मामले में भी उन्हें आरोपी बनाया गया है। shahrukh pathan के अधिवक्ता खालिद अख्तर ने कहा है कि shahrukh pathan को दंगे का पोस्टर बॉय दिखाने और असंवैधानिक कानून के खिलाफ आवाज उठाने से एक समुदाय के लोगों को रोकने के लिए उनके बीच डर पैदा करने के मकसद से पुलिस अपनी तरह की कहानियां गढ़ रही है। इसलिए शाहरुख के खिलाफ अन्य मामलों में भी एक जैसे ही सबूत और गवाह का इस्तेमाल कर रही है, जैसा कि दूसरे आरोप में किया गया है। उन्होंने साफ किया कि किस तरह से शाहरुख के खिलाफ दायर किए गए केसेस में अपराध के स्थान यानी जगह अलग-अलग है, बावजूद इसके दोनों ही मामलों में शाहरुख के खिलाफ एक ही सबूत और गवाह का इस्तेमाल किया गया है। नाजरीन, shahrukh pathan के वकील यही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने आगे कोर्ट के सामने यह दलील रखी कि कैसे शाहीन बाग पर हमला करने की नीयत से पिस्तौल लहराने वाले कपिल गुर्जर और shahrukh pathan ने जो कुछ किया उसकी तुलना कीजिए। कपिल को तो एक ही पल में जमानत मिल गई। उन्होंने उम्मीद जताते हुए कहा है कि न्यायपालिका शाहरुख के साथ सौतेला व्यवहार नहीं कर सकती, यानी कि उन्होंने न्यायपालिका को यहाँ यह तर्क दिया है कि जब पिस्तौल लहराने वाले कपिल को अगले ही पल में जमानत मिल सकती है तो यहाँ पर shahrukh pathan को जमानत क्यों नहीं मिल सकती। इसके अलावा यहाँ शाहरुख के केस में दिल्ली पुलिस की कार्यवाही भी शक के कटघरे में है। आखिर क्यों दिल्ली पुलिस दो अलग-अलग तरह के केसेस में एक ही तरह के सबूत और एक ही तरह के गवाह को पेश कर रही है? नाजरीन, क्या आपको भी यही लगता है कि दिल्ली पुलिस कार्रवाई के नाम पर सिर्फ ढोंग कर रही है। बहरहाल नाज़रीन, आज की इस खबर में इतना ही। आपसे गुजारिश है कि दिल्ली दंगों के मद्देनज़र आपके जहन में क्या कुछ चल रहा है हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो लोग बिना गुनाह बेकसूर ही जेलों में बंद किए गए हैं उन तमाम लोगों को जल्द से जल्द रिहाई मिल सके। आमीन। खुदा हाफिज़।